गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग पढ़ेंगे लेसन नाइन MARY'S LAMB. सबसे पहले हम इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स मीनिंग देखेंगे, इसके बाद हम इसका हिंदी अनुवाद बताएँगे लेसन का। MARY'S LAMB, Mary's एक लड़की का नाम है और लैम्ब मीन होता है मेमना। जो भेड़ का बच्चा होता है उसके बच्चे को मेमना बोलते हैं, लैम्ब बोलते हैं। L A M B lamb, lamb mean मेमना, मीन्स यानी भेड़ का छोटा सा बच्चा। Its fleece was white as snow. Fleece mean क्या होता है? फ्लीस मीन होता है भेड़ के बाल। भेड़ के बाल को हम लोग क्या कहते हैं? Fleece. Was white, white mean सफ़ेद, और स्नो मीन क्या होता है? बर्फ। एंड एवरीवेयर, एवरीवेयर मीन हर जगह, प्रत्येक जगह। That Mary went, that lamb was sure, sure mean निश्चित, पक्का, to go. He followed, followed mean पीछा करना होता है, अनुस-, अनुसरण करना भी होता है। Her to school one day, that was against, against mean विरुद्ध, द रूल, रूल मीन नियम, अगेंस्ट द रूल मीन नियम के विरुद्ध। It made the children laugh and play, laugh mean हंसना और प्ले मीन खेलना। टू सी, सी मीन क्या होता है बच्चों? देखना, और लैम्ब मीन मेमना, ओ लैम्ब मीन मेमना हमने बताया है। At school. And so the teacher turn, turn mean मुड़ना होता है, him out, but still he linger near. Lingered mean क्या होता है? देर तक रुका, यानी linger, L I N G E R, linger mean क्या होता है बच्चों? देर तक रुकना, और नियर मीन नज़दीक यानी पास। एंड वेटेड, वेटेड मीन प्रतीक्षा किया, पेशेंटली मीन धैर्यपूर्वक, about till Mary did appear, appear mean प्रकट होना, दिखाई देना। And then, next stanza, and then he ran to her, ran mean, run mean दौड़ना और रैन मीन दौड़ा। And laid, L A L A I D, laid mean क्या होता है? सतह पर रखा, यानी ले, एल ए वाई मीन ले मीन रखना होता है, जैसे जमीन पर कोई सतह, किसी सतह पर रखना होता है, laid mean. His head upon her arms, head mean सिर होता है, अपान मीन ऊपर, आर्म मीन भुजा। एज इफ, इफ मीन यदि, he said I am not afraid, afraid mean डरा हुआ।
You will keep me from all harms. Harm mean हानि। इसके बाद हम इसका अर्थ देखेंगे हिंदी में। लेसन नाइन पाठ आठ, MARY'S LAMB, मैरी का मेमना। मतलब मैरी के ये चित्र में दिखाया गया है, ये मैरी लड़की है, उसका एक ये छोटा सा मेमना है, ये भेड़ का बच्चा है, ये इसी के साथ हमेशा रहता है। ये एक दिन जो है मैरी के स्कूल चला गया तो उसके टीचर ने उसको डांट दिया, उसको बाहर निकाल दिया। तो ये बाहर जो है मैरी का इंतज़ार कर रहा था, वेट कर रहा था, और जब तक मैरी उसको नहीं दिखाई दी तब तक वो स्कूल के बाहर खड़ा था। और जैसे ही मैरी आई तो उसके जो है बाहों पे अपना सर रख कर, अ, उससे मिला और, अ, कहा कि तुम मुझे हानि से बचा लोगी, मुझे विश्वास है, मैं डर नहीं रहा हूँ। ये विश्वास दिलाया मैरी को। तो ये है इस कविता की कहानी, कविता का सारांश। अब इसके बाद हम इसका अर्थ देखते हैं। MARY'S LAMB, मैरी का मेमना। Mary had a little lamb, Mary के पास एक छोटा सा मेमना था, यानी भेड़ का छोटा सा बच्चा था। Its fleece was white as snow, उसके ऊन बर्फ के समान सफेद थे। And everywhere that Mary went, और मैरी जहाँ भी जाती, the lamb was sure to go, मेमना निश्चित ही उसके साथ जाता था। He followed her to school one day. One day मतलब एक दिन, एक दिन ही फॉलोड, वह उसका पीछा करते हुए हर टू स्कूल, उसके स्कूल चला गया। That was against the rule, जो कि नियम के विरुद्ध है, यानी किसी के स्कूल में अलाउ नहीं होता है पेट्स को ले जाना, तो ये नियम के विरुद्ध है पेट ले जाना स्कूल के अंदर। तो it made the children laugh and play to see a lamb at school. School में एक लैम्ब यानी एक मेमना को देखकर बच्चे खूब हंसे और खेले उसके साथ। And so the teacher turn him out, और तब अध्यापक ने उसको बाहर निकाल दिया। But still he lingered near. Lingered mean क्या होता है बच्चों? लिंगर्ड मीन होता है देर तक रुके रहना, यानी फिर भी वो उसके पास देर तक रुका रहा। And waited patiently about till Mary did appear, लेकिन वो वहाँ तब तक खड़ा रहा जब तक कि धैर्यपूर्वक खड़ा रहा है। एंड वेटेड, और वो इंतजार कर रहा था, पेशेंटली मतलब धैर्यपूर्वक, अ, अबाउट उसके विषय में, यानी उसका जो है, यानी मैरी का वो धैर्यपूर्वक, अ, इंतजार कर रहा था। टिल मैरी डिड अपीयर, जब तक कि मैरी उसे दिखाई नहीं दी।
And then he ran to her, और जब उसे मैरी दिखाई दी तो वह दौड़ के मैरी के पास गया। एंड लैड, और अपना सतह पर सिर को सतह पर रखा, यानी laid his head upon her arm. तो आर्म क्या है, उसको सतह मिल गई, तो उसने उसकी भुजाओं पर अपना सिर रखा। As if, as if he said, as if he said I am not afraid, यानी कि ऐसा जैसे वो ये कह रहा हो कि I am not afraid, मैं भयभीत नहीं हूँ। एज if he said, जैसे वह कह रहा हो, I am not afraid, मैं भयभीत नहीं हूँ, मैं डरा हुआ नहीं हूँ। मैरी से कह रहा है, you will keep me from all harm, तुम मुझे, you will keep me यानी तुम मुझे बचा लोगे, फ्रॉम ऑल हार्म्स, सभी हानियों से, यानी सभी हानियों से तुम मुझे बचा लोगे, मुझे ये पूरा विश्वास है। और इसका जो, इसके जो राइटर हैं वो सराह जोसफा हेल हैं, ये इसके राइटर हैं। इसके बाद इसके हम कोई एक्सरसाइज देख लेते हैं। इसमें दिया गया है comprehension questions, answer the following questions. पहला क्वेश्चन है कि what did Mary have, Mary के पास क्या था? तो मैरी के पास क्या था? Mary had a little lamb, Mary के पास एक छोटा सा मेमना था। और what would you, what would you do if your pets follows you to your school, मतलब तुम क्या करोगे यदि तुम्हारा पेट यानी जो भी तुम्हारा पालतू है वो तुम्हारा पीछा करते हुए स्कूल चला जाए तो तुम क्या करोगे? तो इसका आंसर आप लोग सोच के बच्चों क्लास में बताओगे। और इसके बाद अगला है, फिर इसका आंसर लिखा देंगे। इसका अगला आंसर आता है, अगला क्वेश्चन आता है कि who turn the Mary lamb and why, मतलब मैरी को किसने बाहर निकाला? मैरी को, मेमने को, मेमने को, हाँ, who turn the Mary's lamb, Mary's lamb, Mary के मेमने को किसने बाहर निकाला और क्यों निकाला? तो जानते हैं उनके टीचर ने निकाला। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? The teacher turn the lamb out because it against the rule. Teacher ने मैरी के लैम्ब को बाहर निकाला क्योंकि ये नियम के विरुद्ध था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वर्ड पावर। इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है find the rhymes, rhyming words. Rhyming words बच्चों जानते हो, जो समान ध्वनि सूचक होते हैं, समान मतलब उनको हम एक जैसे बोलते हैं।
Find the rhyming words from the poem, one is done for you. इसमें एक तुम्हारे लिए करके दिया गया है और उसी तरह से आपको अन्य वर्ड के रिमिंग वर्ड देखने हैं जो पोएम में आए हुए हैं। तो जैसे हम यहाँ पे देखते हैं डे, डे का क्या है? प्ले है। ये देखिए इसमें पोएम में दिखाया गया है डे, डे का रिमिंग वर्ड क्या है? प्ले है। उसी तरह से आउट का रिमिंग वर्ड अबाउट हो गया और लेड का क्या हो गया? अफ्रेड हो गया। इसी तरह से और भी देखिए किसका किसका पूछा गया है इसमें। डे का क्या हो गया? प्ले हो गया। रूल का क्या हो गया? स्कूल हो गया है। और नेक्स्ट आता है आउट, आउट क्या, आउट, आउट का रिमिंग वर्ड्स क्या हो गया? अबाउट। और नियर का rhyming words near, near mean क्या होता है? नियर मीन निकट होता है, नियर का अपियर। और इसके बाद है लेड, लेड का क्या हो जाएगा? एफ्रेड। और आर्म का, आर्म का हो जाएगा हार्म, हार्म मीन हार्म पहुंचाना, आर्म मीन भुजा। ये इसके रिमिंग वर्ड्स हो गए। और नेक्स्ट एक्टिविटी में दिया गया है, ये बच्चों आप लोग कर सकते हो घर में, वो करना भी है आपको। ये दिया गया है कि draw the given pictures on a plain card sheet. एक प्लेन कार्ड शीट ले लो और इस पर इस पिक्चर को ड्रा कर लो। And cut each part separately. और इसे ये देखिए डैश डैश करके ये पॉइंट दिए गए हैं चित्र में, इसको आपको कट कर लेना है। बनाने के बाद क्या करना है, इसको कट कर लेना है। Paste ice cream stick on them to hold them, यानी इसको पकड़ने के लिए इस पे जो अलग अलग ये, ये लैम्ब यानी मैरी को काट लोगे और ये हाउस है और ये क्या है, लैम्ब है, इन सबको काट के और अलग अलग उनको उस पर हम जो आइसक्रीम स्टिक आती है उस पर हम पेस्ट कर लेंगे। इसके बाद होल्ड इसको पकड़ने के लिए चित्र को। Ask the childrens to use these pictures to retell the rhymes. Ask the children to use these pictures to tell rhymes, तो टीचर्स का वर्क है। तो ये बच्चों आपको ये एक्टिविटी आपको घर में करनी है। अ, इसके बाद डू यू हैव पेट और do you have a pet और pets, if yes how do you take care of them, discuss why your discuss with your friends. मतलब अपने मित्रों के साथ ये डिस्कस करो कि तुम अपने पेट को कैसे, किसकी देखभाल कैसे करते हो। कोई भी पेट अगर घर में हो, सभी बच्चों के यहाँ कोई ना कोई पेट होगा, उसकी देखभाल कैसे करते हो, ये आपस में आपको डिस्कस करना है। धन्यवाद।